Hello friends, my name is Rohit Singh and I am your instructor in this course. And video शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए एंड इमीडिएट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो कल तक हमने जो पढ़ा था, हमने पढ़ लिया था React Native में जो बेसिक बेसिक चीज़ें थी वो सारी पढ़ ली थी कि React Native hybrid Android apps वगैरह क्या होता है, कैसे होता है। तो अब हम जो पढ़ेंगे ना वो CLI से पढ़ेंगे, introduction to React Native CLI, ठीक है ना। React Native में हम जब प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो हमारे पास दो अलग अलग तरीके होते हैं। एक तो या तो आप CLI के थ्रू कर लो और या फिर आप एक एक्सपो के थ्रू कर लो, ठीक है ना।
ठीक है सर।
हम्म तो ये दो अलग अलग तरीके होते हैं जिसके थ्रू हम अपने React Native के प्रोजेक्ट को क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें ऐड कर रखी है कि React Native CLI क्या होती है, एक्सपो क्या होता है, एक्सपो के साथ कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, React Native CLI के साथ कैसे करते हैं। तो मैं तुम लोगों को एक्सपो पे वर्क करना सिखाऊंगा कि और एक्सपो के थ्रू कैसे प्रोजेक्ट करते हैं, but React Native CLI के थ्रू कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं।
जी।
जो React Native CLI होती है ना उसके थ्रू प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट कर लेते हैं और ऐप कैसे डेवलप करते हैं, ये React Native CLI में सिखाऊंगा।
जी।
बाकी जितना भी काम हम करेंगे वो सारा एक्सपो में करेंगे, ठीक है। क्योंकि वो जितना भी काम है ना वो तुम्हारा एक्सपो से ही रिलेटेड, एक्सपो का जितना भी काम है वो सारा का सारा सिलेबस में है और वो रिलेटेड है एक्सपो से ही।
जी।
जो CLI का होता है कॉन्फ़िगरेशन डेवलपमेंट वगैरह वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। क्लियर?
जी।
हम्म अब सबसे पहले CLI के बारे में पढ़ते हैं। React Native ships with its own build tool known as React Native Command Line Interface और CLI। React Native जो होता है वो क्या करता है, उसके पास एक कमांड लाइन इंटरफेस होता है जिसके मदद से आप अपने React Native की एप्लीकेशंस क्रिएट कर सकते हो। ये React Native का खुद का ही बनाया हुआ है। React Native का खुद का कैसे बनाया हुआ है, क्योंकि जब आप CLI के थ्रू रिएक्ट को क्रिएट करोगे तो ये जो मेथड है ये जब React Native बनाई गई थी तभी से ये चला आ रहा है, ठीक है ना। सबसे पहले React Native से जो प्रोजेक्ट बनते थे वो CLI के थ्रू ही बनते थे। React Native CLI gives you total freedom and control over how your how you build your app. मतलब आप React Native CLI के थ्रू मोस्टली काफ़ी सारे फीचर्स को एक्सेस कर सकते हो, और बट इसमें दिक्कत यही होती है कि इसका कॉन्फ़िगरेशन जो होता है ना वो बहुत कर रहा होता है, मतलब जो आपका कॉन्फ़िगरेशन है वो थोड़ा सा टिपिकल होता है। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं इंस्टॉल करने के लिए और कभी कभार एरर भी इसमें आती रहती है, तो वो एरर तुम अभी रिजॉल्व नहीं कर पाओगे। अगर मैंने तुम्हें करा भी दिया तो तुम रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, बहुत सारी एरर आती हैं, ठीक है ना। तो फिलहाल इनिशियल लेवल पे हम एक्सपो के साथ वर्क करेंगे और एक्सपो में एरर्स कम आती हैं और उसका जो सेटअप वगैरह होता है वो भी ईजी होता है, ठीक है।
Features, React Native CLI के अलग अलग FEATURES कौन कौन से हैं? React Native CLI supports most of the native device features and functionality. React Native CLI native device feature, बहुत सारे नेटिव डिवाइस FEATURES और फंक्शनलिटी को एक्सेप्ट करती है, जैसे कि आपका कैमरा हो गया, आपका पुश नोटिफिकेशन हो गया, टॉर्च हो गया, और कहते हैं वॉइस रिकॉग्निशन वगैरह वाला फीचर हो गया। ये सारे के सारे features React Native CLI support करती है। मतलब ऐसे बहुत सारे डिवाइस FEATURES हैं जो कि React Native CLI add करती है। We can add native modules written in Java, Objective-C by using React Native CLI. मैंने जब React Native CLI के थ्रू मैं React का प्रोजेक्ट, React Native का प्रोजेक्ट क्रिएट करूंगा तो वहां पर मेरे पास Java, सॉरी Android और iOS दो फोल्डर बन करके आएंगे। उन दो फोल्डरों में ही हमारी Java, हाँ, उन दोनों फोल्डर में ही हमारी Java और Objective-C से रिलेटेड native modules जो होते हैं वो इंस्टॉल होते हैं जब हम जब हम React Native CLI पे वर्क कर रहे होते हैं।
तो फोल्डर क्रिएट हो जाता
React Native CLI builds app with proper environment setup. React Native CLI जो होता है वो एक तरीके से जैसे Java और Objective-C से आप iOS और Android की एप्लीकेशन बनाते हो ना,
जी।
Java और Objective-C से Android और iOS की एप्लीकेशन बनाते हो, तो उसके लिए जो कंप्लीट आपका environment setup करना होता है प्रोजेक्ट के लिए, तो React Native React Native CLI आपको करके देती है।
जी सर।
React Native CLI was developed by React Native team and community. जैसा कि अब हमने अपने पहली वाली लाइन में देखा था कि React Native ships with its own build tool known as React Native CLI। मतलब React Native की जो एप्लीकेशन सबसे पहले जो मैं React Native CLI के बारे में बता रहा था कि वो उसी का एक तरीके का टूल है जिसकी मदद से हम React Native CLI बनाते हैं। और यहाँ पर भी यही की चीज़ कही गई है कि React Native CLI was developed by React Native team. जो React Native CLI है वो React Native की टीम नहीं बनाई है, ठीक है ना। अब एडवांटेजेस क्या है React Native CLI के?
जी।
Basic setup मैंने लिख रखा है, basic setup is required, मतलब छोटी मोटी कमांड की जरूरत होती है, बट जो कॉन्फ़िगरेशन होता है सॉफ्टवेयर का वो बहुत ज़्यादा हैवी होता है, ठीक है।
जी।
मतलब आप React Native CLI के थ्रू app तो क्रिएट कर लोगे जल्दी, जो इंस्टॉलेशन वगैरह होता है, बट इसके लिए जो कॉन्फ़िगरेशन लगता है सॉफ्टवेयर का वो हैवी होता है और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। Can add native Java and Objective C modules easily. हम native Java और Objective-C के मॉड्यूल्स को ऐड कर सकते हैं अपने React Native app में, जो कि जैसे कि आपका Android पे बनाए हुए कुछ मॉड्यूल्स हैं और कुछ Objective-C पे बनाए हुए मॉड्यूल्स हैं, तो उन दोनों को आप React Native CLI में यूज कर सकते हो, ठीक है।
जी। जी।
जहां पर React Native CLI provides us separate native app projects for iOS and Android platform. React Native CLI की मदद से आपके जो प्रोजेक्ट बनेंगे वो iOS के लिए अलग बनेगा, Android के लिए अलग बनेगा, Android platform के लिए, ठीक है।
जी।
ये फ्री और ओपन सोर्स है, मतलब इसके लिए आपको कोई लाइसेंस वगैरह लेने की जरूरत नहीं है। अब आता है बात एक्सपो की, क्या एक्सपो क्या है?
तो Expo is a free open source tool chain built around React Native to help us to build iOS and Android projects using JavaScript and React. देखो ये एक तरीके से एक्सपो जो है वो एक तरीके की टूल किट है, ठीक है ना, जिसके मदद से, अब टूल किट क्या होती है, जिसमें ऑटोमेटिकली चीजें पहले से बनी बनाई रखी हुई हैं, बस उसका कोड रखना है आपको, ठीक है।
जी।
तो एक्सपो एक तरीके का एक टूल किट है।
जी।
Expo is a free open source tool chain या tool kit build around React Native to help us build native iOS and Android projects using JavaScript and React. मतलब एक्सपो एक तरीके का टूल किट है जिसकी मदद से हम React Native की एप्लीकेशन बना सकते हैं एंड्रॉइड और iOS की by using JavaScript and React. Expo is a framework that build around React Native which help, helps you to start developing your apps very quickly and testing of React Native apps. देखो एक्सपो की मदद से आप अपनी एप्लीकेशन का डेवलपमेंट बहुत ही जल्दी से और बहुत ही इजीली स्टार्ट कर सकते हो। मतलब एक्सपो की जो एप्स होती है ना वो बहुत जल्दी क्रिएट हो जाती है। जल्दी का मतलब हमें ज़्यादा देर नहीं लगती है, और जो आपकी टेस्टिंग होती है आपके लिए कॉम्प जो एनवायरनमेंटल सेटअप होता है सॉफ्टवेयर का वो भी एक्सपो के लिए इतना ज़्यादा नहीं लगता, ठीक है।
जी। जी।
The main advantage of using Expo is that you can get many features like accessing the camera, location, notification, sensors, haptics with the out of box setup. देखो आउट ऑफ बॉक्स सेटअप मतलब है एंड्रॉयड और आई एंड्रॉयड और iOS का हमें ज़्यादा सेटअप नहीं करना पड़ता। देखो अगर आप एंड्रॉयड एंड्रॉयड पे एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो, ठीक है ना, याद रखना जब भी आप एंड्रॉयड की एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो तो आपको एंड्रॉयड स्टूडियो की जरूरत पड़ेगी, और जब आप iOS की डेवलपमेंट कर रहे हो तो आपको एक्स कोड की जरूरत पड़ती है।
जी।
क्लियर?
जी।
एक्स कोड जो है React Native के लिए वो ट्वेल्व से नया होना चाहिए, ट्वेल्व से नया होना चाहिए।
एक्सपो या
X code, X code, X code ये मैं मैक की बात कर रहा हूँ, अभी तो हम एंड्रॉयड पे वर्क करेंगे, मैक की बात कर रहा हूँ मैं कि मैक पे अगर आप वर्क कर रहे हो तो एक्स कोड की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है।
अच्छा अच्छा ठीक। ठीक।
हम्म, अब क्या है यहाँ पर, नहीं एक्सपो इस समय जो मतलब अगर आपको रिएक्ट, चलो वो बाद में पढ़ेंगे, पहले इसके बारे में, इस पॉइंट के बारे में पढ़ लेते हैं। जो मेन एडवांटेज का है एक्सपो का, वो क्या करता है आपको काफ़ी सारे नेटिव डिवाइस फीचर जैसे कि कैमरा हो गया आपका, लोकेशन हो गया डिवाइस की, नोटिफिकेशन डिवाइसेस पे हो गया, सेंसर्स वगैरह हो गया, और जो आपके मैप्स वगैरह हो गए, ये सारी चीज़ें आपको सेटअप करके देता है, और बिना एंड्रॉयड और आईओएस मतलब बिना एक्सकोड और एंड्रॉयड स्टूडियो का सेटअप करे हुए। React Native CLI है ना, इसमें अगर आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो आपके पास एंड्रॉयड स्टूडियो होना चाहिए, अगर आप एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर एंड्रॉयड डेवलपमेंट कर रहे हो ऐप का, और अगर आप iOS डेवलपमेंट कर रहे हो तो आपके पास एक्सकोड होना चाहिए।
ठीक है ना?
ठीक।
ठीक है। एंड्रॉयड में एस डी के होती है, एस डी के आपके पास 29 से बड़ी होनी चाहिए, 29 से 29 होनी चाहिए या इससे ही ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए।
ठीक। ठीक।
और एक्स कोड जो है वो आपका 10 से बड़ा होना चाहिए, 10 से 10 में भी कुछ वर्जन होते हैं उसमें भी बड़ा होना चाहिए X code React Native development के लिए।
ठीक।
अगर आप iOS के लिए मूव कर रहे हो तो एक्स कोड में 10 वर्जन से बड़ा होना चाहिए, और अगर आप Android app development कर रहे हो तो एंड्रॉयड स्टूडियो में जो एस डी के होती है वो 29 से बड़ी होनी चाहिए। ठीक है। फिर एंड्रॉयड इंस्टॉल करना पड़ता है, फिर Java इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। इसके बाद the Expo open our project on our phone while we are working on them without needing to go through Xcode और एंड्रॉइड स्टूडियो। देखो यहाँ पर भी कहा गया है कि एक्सपो, जब भी आप एक्सपो के थ्रू अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करोगे तो आपको एंड्रॉयड स्टूडियो और एक्सकोड की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है ना।
ठीक। एंड्रॉइड स्टोर डालने की जरूरत नहीं है।
हाँ, एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है और ना ही एक्सकोड को इंस्टॉल करने की जरूरत है। और यहाँ पर React Native CLI में इन दोनों की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि CLI के थ्रू आपके एंड्रॉयड और सॉरी Java और इसका नहीं, एंड्रॉयड और iOS का प्रोजेक्ट फोल्डर बनता है प्रोजेक्ट के अंदर आपके, और उसी के अंदर आपकी Java और Objective-C से रिलेटेड जितनी भी डिपेंडेंसीज होती हैं वो जाती हैं। लेकिन एक्सपो में ऐसा नहीं होता। एक्सपो में आपको एक्सकोड और एंड्रॉयड स्टूडियो करने की इंस्टॉल जरूरत नहीं है।
ठीक।
बस इसके लिए एक एक्सपो गो ऐप आती है एंड्रॉयड के लिए, एंड्रॉयड फोन्स में एक एक्सपो गो ऐप आती है, प्ले स्टोर पे जाना, सर्च करना एक्सपो गो ऐप। अभी मैं वो बताऊंगा कैसे कैसे एनवायरनमेंट सेटअप करते हैं एक्सपो के थ्रू और React Native CLI के थ्रू, वो दोनों तरीके बताऊंगा मैं।
ठीक। ठीक।
Features of expo, expo के अलग अलग फीचर्स क्या हैं। Setting up a project is easy, जो प्रोजेक्ट है आप इजीली क्रिएट कर लेते हो एक्सपो के थ्रू। आप, आप जैसे आपने प्रोजेक्ट क्रिएट किया और आपको उस ऐप को शेयर करना है दूसरे यूजर्स को, देन आप एक्सपो के थ्रू इजीली शेयर भी कर सकते हो।
जी सर।
मतलब जैसे क्या है कि अगर आप React Native CLI के थ्रू ऐप क्रिएट करोगे तो वो ऐप आपके पास क्रिएट होकर के आ जाएगी, फिर उसे आपको ऐप को शेयर करना पड़ेगा। ठीक है ना।
ठीक।
ऐप को शेयर, ऐप भी लोकल बनेगी, आपके कंप्यूटर में बनेगी, आपको उसे जगह जगह भेजना है तो आपको शेयर करने के लिए उसे भी भेजना पड़ेगा ऐप को। लेकिन अगर आप एक्सपो के थ्रू ऐप क्रिएट करते हो तो आपके पास ये ऐप ऑनलाइन बन जाएगी और उसे आप शेयर कर सकते हो।
ठीक।
जैसे एंड्रॉयड में शेयर वाला बटन आता है ना,
जी सर, सही है।
हाँ, उसके थ्रू आप अलग अलग यूजर्स पे, अपने दोस्तों वगैरह पे कहीं पर भी ऐप शेयर कर सकते हो और वहां पर उनके पास एक क्यूआर कोड पहुंच जाएगा। वो जस्ट उस क्यूआर कोड को स्कैन करके आपकी एप्लीकेशन को बिना इंस्टॉल किए ओपन कर सकते हैं।
ठीक है ना, देख सकते हैं कि वो एप्लीकेशन कैसे वर्क कर रही है।
जी।
इजी app डेप्लॉयमेंट, एक्सपो से जो ऐप बनती है उनका डेप्लॉयमेंट बहुत आसान होता है, आप डायरेक्टली एक्सपो की वेबसाइट से जाकर के डेवलप डेप्लॉय कर सकते हो।
ठीक है सर।
Develop Android and iOS apps without Xcode and Android Studio. देखो भाई, एंड्रॉयड और iOS ऐप्स आप बिना एक्सकोड और एंड्रॉयड स्टूडियो के एक्सपो के साथ क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पर एडवांटेजेस आते हैं। Setup is done, setting up a project is easy and can be done in minutes. ये सारी चीज़ें तुम खुद ही पढ़ लेना, इसके बारे में कोई पॉइंट नहीं क्लियर हो रहा हो तो बताओ पहले।
शेयरिंग का सर ये सेकंड वाला सेटिंग
Sharing the app is easy, आप ऐप को इजीली शेयर कर सकते हो। मैं लिखा है ना मैंने वाया क्यू आर कोड और लिंक, मैंने अभी बताया था ना, आप क्यू आर कोड भेज दो। आपका जब भी एक्सपो से आप ऐप डेवलप करोगे ना, मतलब एंड्रॉयड की एंड्रॉयड की जो एप्लीकेशन बनती है उसका जो एक्सटेंशन होता है वो होता है डॉट ए पी के।
जी।
और अब जो अब एक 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 और आ गई है dot A A B, dot A A B नाम से भी अब एप्लीकेशन बनने लग गई है एंड्रॉयड की।
ठीक।
और जो आपकी iOS की एप्लीकेशन होती है डॉट I P A होती है, I P A की फुल फॉर्म होती है आईफोन एप्लीकेशन,
ठीक। ठीक।
ठीक है। तो
ये एक्सपो के थ्रू हम करेंगे तो ऑटोमेटिक क्यूआर कोड जनरेट होगा।
हाँ, एक्सपो के थ्रू जब आप ऐप डेवलप ऐप डेवलप करोगे तो ऑनलाइन आपका ऑटोमेटिकली क्यूआर कोड जनरेट हो जाता है। उस क्यूआर कोड को आप शेयर कर सकते हो, जैसे कि आप पेटीएम के क्यूआर कोड को शेयर कर शेयर कर देते हो, हाँ, उसी तरीके से एक्सपो के थ्रू जब ऐप डेवलप करोगे तो उस ऐप का एक क्यूआर कोड जनरेट करके देगा एक्सपो, उसको ऐप, उस ऐप के क्यूआर कोड को आप जगह जगह कहीं पर भी शेयर कर सकते हो।
जी सर।
और क्या होगा कि जैसे कि कोई यूजर है, वो उसके उसके मोबाइल में एक्सपो गो ऐप इंस्टॉल है।
ठीक।
एंड्रॉयड के केस में एक्सपो गो ऐप होती है, और अगर आप iOS पे वर्क कर रहे हो तो कोई इंस्टॉल करने के तो आपके पास एक्सपो गो ऐप इंस्टॉल तो करनी पड़ेगी, लेकिन आपको उससे स्कैन नहीं करना पड़ेगा। आपके पास iOS में ऑटोमेटिकली एक स्कैनर आता है, बस उसे स्कैनर को ओपन करो, उस स्कैनर से आपने ये जो आपने एप्लीकेशन डेवलप करी है उसके क्यूआर कोड को स्कैन करो, और स्कैन करने के बाद डायरेक्टली वो ओपन हो जाएगी।
अच्छा।
इसमें किसी ऐप का वो नहीं होता, लेकिन एंड्रॉयड में आपको एक्सपो गो ऐप के थ्रू ही स्कैन करना पड़ता है,
ठीक।
ठीक है।
ठीक है सर।
देखो आज के इस आज के इस लेक्चर में मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लेन करूंगा, इसके साथ मैं कुछ पार्ट और जोड़ दूंगा। आ, मतलब जो एंड्रॉयड एंड्रॉयड
हाँ सर, आवाज़ कट रही है।
अभी आ रही है सही?
हाँ आ रही है सर।
देखो ये जो लेक्चर है तुम्हारा, इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, अभी तुम्हें सिर्फ और सिर्फ समझा दे रहा हूँ। जो तुम्हारा एंड्रॉयड स्टूडियो है उसको सेटअप कैसे करना है वो इसके साथ मैं जोड़ करके दूंगा।
जी सर।
ठीक।
ठीक है ना? वो इसके साथ मैं कनेक्ट करके दूंगा और तब ये वीडियो अपलोड होगी।
ठीक है सर।
अभी अगर मैं ऐसे सिखाऊंगा तो तुम नहीं कर पाओगे, तो उसमें मैं जैसे जैसे करता जा रहा हूँ वैसे वैसे तुम करते जाना, तुम्हारा एंड्रॉयड में, तुम्हारे सिस्टम में React Native वर्क करने लग जाएगी।
ठीक है सर।
ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
हाँ, यहाँ पर था sharing the app is easy, you don't have to send whole APK, AAB और आईपीए फाइल। मतलब आप इजीली ऐप को शेयर कर सकते हो या तो क्यूआर कोड के थ्रू या फिर लिंक्स के थ्रू। आपको पूरी की पूरी एपीके या फिर अपनी जो एंड्रॉयड की फाइल्स है या फिर iOS की फाइल है वो किसी को सेंड नहीं करनी पड़ेगी। जैसा कि अभी मैंने कहा था ना कि sharing the app is easy, इस वाले पॉइंट में समझाया था कि एक्सपो आपका एक क्यूआर कोड जनरेट कर देता है, आप उसे ही सेंड कर दो अपने दोस्तों को या फिर किसी को भी जिसको आप ऐप दिखाना चाहते हो कि ये मैंने डेवलप करी है। आपको उसके लिए एपीके और आईपीए डायरेक्टली पूरी सेंड करने की जरूरत नहीं है।
ठीक।
क्लियर?
ठीक। लेकिन सर आपने एक, एक बात बोला था कि अगर हम हम अपनी एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हैं क्यूआर कोड जनरेटर से, जैसे हमने ऑटोमेटिक दे दिया उसको, वो अब हमारी एप्लीकेशन शेयर हो जाएगी।
इंटीग्रेट सम बेसिक। हम्म हम्म
और इसमें जो iOS में उसमें अ, क्या कहते हैं क्यूआर कोड जनरेट शेयर करने की जरूरत नहीं है।
हम्म किसमें?
जो I P I P में डॉट I P A लिखा है आप।
अरे तुम अपनी एप्लीकेशन शेयर करो, ठीक है ना।
ठीक। ठीक।
एक्सपो डेवलप, एक्सपो से आपने ऐप डेवलप करी, उसका एक क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा।
ठीक।
जैसे कि एक्सपो में जब आप वर्क करते हो तो आपके पास एक्सपो पे एक अकाउंट होना चाहिए, ठीक है ना।
ठीक। ठीक। ठीक।
आप जितनी भी एप्लीकेशन डेवलप करोगे उसी अकाउंट के अंदर आपकी लिस्ट डाउन होकर के आती जाएगी क्यूआर कोड के साथ कि आपने ये ऐप डेवलप कर ली है। अब आप उन्हीं क्यूआर कोड को सेंड कर सकते हो, जैसे आप पेटीएम के थ्रू करते हो तो उन्हीं क्यूआर कोड को आप सेंड, हाँ आप किसी को भी सेंड कर दो, आपको वहां पे फाइल भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
पेटीएम पे जैसे
लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपके पास फाइल भी डाउनलोड हो जाए, देन उसके बगल में एक डाउनलोड का ऑप्शन भी आता है, आप उस पर क्लिक करोगे तो आप वो पूछेगा आपको एंड्रॉइड की फाइल डाउनलोड करनी है कि iOS की फाइल डाउनलोड करनी है।
आई
मतलब आप एक्सपो से जब एप्लीकेशन बनाओगे तो एक्सपो बिल्ड iOS होता है, एक्सपो बिल्ड एंड्रॉइड होता है, ठीक है ना।
ठीक। ठीक।
तो एक्सपो बिल्ड एंड्रॉइड दोगे तो एंड्रॉइड एप्लीकेशन बन जाएगी, iOS दोगे तो iOS एप्लीकेशन बन जाएगी। बस ये याद रखना चाहिए कि एंड्रॉइड एप्लीकेशन विंडो में ही बन पाएगी और iOS एप्लीकेशन जो होगी, नहीं नहीं नहीं, iOS एप्लीकेशन आपकी एक्सपो में जब आप बना रहे हो तो उसके लिए भी एंड्रॉइड स्टूडियो वगैरह करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हो iOS ऐप भी एक्सपो के थ्रू।
ठीक।
बट इसके लिए कुछ सर्टिफिकेट्स वगैरह होते हैं एप्पल के, कुछ सर्टिफिकेट्स वगैरह होते हैं एप्पल के, वो लगाने पड़ते हैं, तब जाकर के आपकी iOS ऐप एक्सपो बनाएगा।
हाँ।
और भी काफ़ी सारे सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं जो कि एप्पल में ज़्यादा होते हैं, iOS एंड्रॉयड में कम होते हैं, ठीक है ना। जब भी आप एंड्रॉयड की एप्लीकेशन बनाओगे एक्सपो के थ्रू तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन आईफोन की एप्लीकेशन जब भी बनाओगे तो बहुत सारे सिक्योरिटी कंसर्न्स होते हैं जिन्हें फॉलो किया जाता है।
ठीक।
वो किसी के लिए थ्रू भी कर लो, चाहे आप React Native CLI के थ्रू कर लो, चाहे एक्सपो के थ्रू कर लो। iOS ऐप को बनाने के लिए बहुत सारे सिक्योरिटी फीचर्स को हमें ध्यान में रखना पड़ता है।
ठीक।
Integrate some basic libraries in a standard project, push notification, camera etcetera वगैरह वगैरह। देखो भाई, ये कुछ बेसिक लाइब्रेरीज या फिर आप कह सकते हो नेटिव डिवाइस फीचर्स को आपको इंटीग्रेट करके देता है। मतलब जैसे ही आप ऐप क्रिएट करके करोगे तो वहां पर आपके पास कुछ ऑटोमेटिकली इंटीग्रेशन आ जाएगा। जैसे कि पुश नोटिफिकेशन का इंटीग्रेशन अपने पास पहले ही आएगा, कैमरा का आ जाएगा, आपके पास मैप का आ जाएगा। वहां पर क्या है, बस आपको कोड रखना है और आपके पास मैप आपकी एप्लीकेशन में डिस्प्ले होने लग जाएगा। Expo can build APK and IPA file, ठीक है ना।
ठीक।
एक्सपो की मदद से आप एपीके और आईपीए फाइल दोनों क्रिएट कर सकते हो, जैसा कि अभी मैंने बताया। Distribution to stores possible with Expo.
ठीक।
देखो आपने फाइल बनाया, आपने एपीके फाइल डेवलप करी, आईपीए डेवलप करी,
ठीक।
ठीक है ना, एक्सपो के थ्रू।
ठीक है सर।
तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, आपको एंड्रॉइड और एक्सकोड की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप CLI के थ्रू करोगे तो आपको डेवलप करने के लिए एक्सकोड और उसकी जरूरत पड़ेगी एंड्रॉइड स्टूडियो की,
ठीक।
ठीक है। अब इसके बाद एक्सपो और React Native CLI में डिफरेंस क्या होता है। Expo environment setup is easy, Expo में एनवायरनमेंट सेटअप इजी होता है। हम प्रोजेक्ट रन करवा सकते हैं बिना एंड्रॉइड स्टूडियो और एक्सकोड के, कोई बिल्ड जरूरी नहीं होती है।
ठीक।
No build is necessary to run the app. मतलब जैसे आपको एप्लीकेशन रन करवानी है अपने मोबाइल में, है ना, तो ये जरूरी नहीं है कि आप बार बार उस एप्लीकेशन को बनाओ, अपने मोबाइल में इंस्टॉल करो और देन उसे रन कराओ।
ठीक। ठीक।
एक्सपो में ये जरूरत नहीं होती है। एक्सपो में जो आपकी एक्सपो गो ऐप होती है ना, आप जितनी भी एप्लीकेशन बना रहे हो वो उस एक्सपो गो ऐप के अंदर ही चलेंगे,
जी सर। अच्छा, मोबाइल पर।
हाँ मोबाइल पे। लेकिन अगर आप React Native CLI के थ्रू बनाओगे तो एक आपकी ऐप पहले आपके मोबाइल में इंस्टॉल होगी और इंस्टॉल होने के बाद उसे आप रन करा सकते हो,
ठीक।
ठीक है। Sharing the app is easy via Q R code और लिंक। शेयरिंग इजीली हो जाती है क्यू आर कोड और लिंक की मदद से हम अपने एक्सपो ऐप को शेयर कर सकते हैं। अब यहाँ पर React Native CLI में एनवायरनमेंट सेटअप इज डिफिकल्ट. मैंने कहा था ना, सॉफ्टवेयर डेवलप सॉफ्टवेयर का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है, सॉफ्टवेयर का सेटअप होता है, वो React Native CLI में बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है।
ठीक है, ठीक।
React Native CLI में आपको एंड्रॉइड स्टूडियो और एक्सकोड की जरूरत पड़ती है प्रोजेक्ट को रन कराने के लिए। यहाँ पर आपको अगर रन करानी है ऐप अपने एमुलेटर में या सिमुलेटर में, देन आपको एप्लीकेशन बनानी पड़ेगी, उसके बाद ही आप उसे रन करा सकते हो।
ठीक। ओके।
मतलब ये पहले इंस्टॉल होगी आपके मोबाइल में, उसके बाद रन करेगी, वो मैं दिखा दूंगा। Sharing the app by making its APK on IPA file.
ठीक।
आप ऐप को तभी शेयर कर सकते हो जब तक आपने एपीके आईपीए फाइल नहीं बनाई है, जब तक आप शेयर नहीं कर सकते। आपको इन दोनों फाइल को बनाना पड़ेगा, देन आप इसे शेयर कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि आपको एपीके और आईपीए दोनों ही बनानी पड़ेगी। अगर आप एंड्रॉइड की फाइल बना रहे हो तो आईपीपी की बना लो, पर उसके लिए हमें है ना, उसके लिए हमारे पास वो होती है, एक फाइल होती है इसमें, मेरे को ध्यान नहीं आ रही उस फाइल का नाम क्या था।
ठीक।
उस फाइल में कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, बिल्ड डॉट जेसन होती है, उस फाइल में कुछ चेंज करने पड़ते हैं, और उस चेंज करने के बाद तब हम जा करके एप्लीकेशन बंद एप्लीकेशन बनाते हैं React Native.
ये एपी के फाइल और जब हम इंस्टॉल करते हैं वो ऑटोमेटिक बन के आती है, हमें बनानी पड़ेगी डॉट एपी के फाइल?
नहीं नहीं नहीं, ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली बन जाएगी। देखो जब आपने React Native का एंड्रॉयड सेटअप कर रखा है, ठीक है ना, एंड्रॉयड सेटअप कर रखा है, तो आपके पास एक इम्यूलेटर यहाँ पर डिस्प्ले होने लग जाएगा।
जी सर।
मैं तो क्या करूँगा, मैं एमुलेटर नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि एमुलेटर से क्या होता है कि हैवी हो जाता है सेटअप जो होता है।
ठीक। अच्छा अच्छा।
ये एमुलेटर जब भी आप रन करवाओगे तो उससे क्या होगा कि यहाँ पर साइड में ओपन तो होकर के आ जाएगा आपका एमुलेटर, लेकिन क्या है कि उससे साइज जो होता है, मतलब जो आपकी स्पीड होती है सिस्टम की, वो स्लो हो जाती है, उसके लिए ज़्यादा स्पीड चाहिए।
ठीक। ठीक।
अब इसमें सिस्टम में मेरे इतनी नहीं है, इसलिए मैं फिजिकल डिवाइस अपनी लूँगा, कनेक्ट करूँगा और उसे ही यहाँ पर वो करवा दूंगा, उसे क्या कहते हैं,
ठीक। डिस्प्ले।
डिस्प्ले करवा दूंगा। हाँ, उसे यहाँ पर डिस्प्ले करवा दूंगा। तो उससे क्या होगा कि मेरे डिवाइस में चेंज हो रहे होंगे, वो यहाँ पर तुम्हें दिख रहे होंगे।
ठीक।
Expo app workflows, app Expo में जब भी हम ऐप क्रिएट करते हैं तो हमारे पास दो अलग अलग तरीके के वर्कफ्लो हैं, एक मैनेज्ड और एक बेयर, ठीक है ना।
ठीक।
एक्सपो की आप जितनी भी एप्लीकेशन बनाओगे वो दो ही वर्कफ्लो से बनेगी, एक मैनेज्ड और एक बेयर। अब मैनेज्ड और बेयर में डिफरेंस क्या होता है, एक्सपो बेयर एप्स क्या होती हैं, ये सबसे अच्छी चीज़ होती है और ये यही चीज़ मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ एक्सपो बेयर एप्स। इसमें क्या होता है कि आप एक्सपो से एप्लीकेशन जब बनाते हो, पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं। Expo introduced the bare workflows in 2092 to give developers complete control along with complexity with that comes with that. Expo क्या करता है कि एक्सपो ने अभी 2019 में ही बेयर वर्कफ्लोज को लॉन्च किया है React Native के साथ। पहले ये सब नहीं था, पहले एक्सपो ऑनलाइन नहीं चलता था, उसका एक टूल आता था, उसे डाउनलोड करते थे तब जाकर के चलता था।
ठीक।
अब एक्सपो ऑनलाइन ही वर्क करता है, एक्सपो के साथ हम ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं। तो बेयर वर्कफ्लोज में क्या होता है, बेयर वर्कफ्लोज आपको एक तरीके React Native जो CLI होती है ना, उसी के फीचर भी देते हैं और एक्सपो के फीचर भी देता है।
ठीक।
मतलब आप एक्सपो की और React Native CLI दोनों की डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल कर सकते हो with the help of Expo bare apps.
अच्छा डॉट S. ठीक।
Expo में मैनेज्ड एप्स क्या होती हैं, मैनेज्ड एप्स जिस पर हम वर्क करेंगे। मैनेज्ड एप्स में क्या होता है कि आपका मतलब कॉम्प्लेक्सिटी बिल्कुल ना के बराबर होती है मैनेज्ड एप्स में, ठीक है।
ठीक।
बट इसमें इसका सिर्फ एक डिसएडवांटेज है कि इसमें आप ज़्यादा फीचर्स वगैरह नहीं डाल सकते, पर इस क्रैश इस सॉरी इस कोर्स में हमें जितने भी टॉपिक्स की ज़रूरत पड़ने वाली है वो सारे के सारे मैनेज एप्स वाले जो एक्सपो से हम क्रिएट करेंगे उनसे हैंडल कर ली जाएगी।
ठीक।
मैं तो मैं React Native CLI का कॉन्फ़िगरेशन बता दूंगा, उसमें प्रोजेक्ट कैसे इंस्टॉल करते हैं, अलग अलग तरीके के प्रोजेक्ट अगर हमें इंस्टॉल करना है, उसमें कुछ चेंज करना है तो कैसे चेंज करते हैं, मतलब ये सारी चीज़ें मैं तुम्हें बता दूंगा।
पर हम मोस्टली काम जो करेंगे वो एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स में करेंगे। With the managed workflows you only write JavaScript या फिर आप टाइप स्क्रिप्ट लिख सकते हो and Expo tools and services take care of everything else for you. देखो मैनेज्ड ऐप्स में क्या होता है कि आप React Native का कोड लिखो, ठीक है ना, बाकी सारा का सारा काम एक्सपो देख लेगा कि उसे इंस्टॉल कैसे करना है।
जी। जी।
मतलब जितनी भी चीज़ें होती हैं कि आपने कोई एक्सटर्नल डिपेंडेंसी डाली, ठीक है ना, जैसे कैमरा वगैरह हो गया, तो वो सारी चीज़ें एक्सपो में ऑलरेडी मैनेज्ड हैं, आपको उसके लिए ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती।
जी।
With managed workflows Expo tries to manage as much of the complexity of building app for you. Managed workflows के मदद से एक्सपो जो होता है आपकी जो ऐप डेवलपमेंट की कॉम्प्लेक्सिटी होती है उसे रिड्यूस कर देता है, ठीक है।
जी।
अब यहाँ पर CLI सेटअप वगैरह है, इसके बारे में मैं अभी बताता हूँ। देखो यहाँ तक जो ओवरऑल कंक्लूजन निकल के आया है वो ये कंक्लूजन है कि React Native CLI जो होती है वो क्या करती है, आपके मोस्टली native device features को एक्सेप्ट करती है, बट उसका कॉन्फ़िगरेशन सेटअप जो होता है सॉफ्टवेयर का वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। दूसरी बात, उसमें जब भी आप वर्क करते हो तो थोड़े से एरर ज़्यादा आते हैं कंपेयर टू एक्सपो, ठीक है। दूसरी बात, जब आप एक्सपो के साथ वर्क करते हो तो आपके साथ इतने ज़्यादा एरर नहीं आएंगे। आप चाहे आप बेयर ऐप्स के साथ वर्क करोगे तो इतने ज़्यादा एरर नहीं आएंगे, आप मैनेज्ड ऐप्स के साथ वर्क करोगे इतने ज़्यादा एरर नहीं आएंगे। इजीली आपकी डिपेंडेंसी इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन React Native CLI में जब भी आप डिपेंडेंसी इंस्टॉल करोगे नहीं तो चांसेस थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं कि एरर आने के, क्योंकि क्या है वहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन अगर थोड़ा सा भी, जब हम किसी नई डिपेंडेंसी को इंस्टॉल करते हैं अपने React Native प्रोजेक्ट में, तो थोड़ी सी भी अगर कॉन्फ़िगरेशन उस डिपेंडेंसी की गलत हो गई तो React Native CLI error देना शुरू कर देती है।
जी। अच्छा अच्छा।
और एरर ऐसे भी होते हैं कि आपको प्रोजेक्ट अपना डिलीट ही मानना पड़ेगा, कभी कभार इतने भी खतरनाक एरर आ जाते हैं। तो मैं डरा रहा नहीं हूँ, मैं सिर्फ इतना बता रहा हूँ कि आप जो यूज़ करो बेयर या मैनेज्ड ऐप्स में से ही यूज़ करो। मैं मोस्टली बेयर ऐप्स यूज़ करता हूँ, मैं React Native CLI को बिल्कुल यूज़ नहीं करता। बेयर ऐप्स में मेरी जो एप्लीकेशन बन के आएगी, इसमें भी आपके एंड्रॉयड और iOS के प्रोजेक्ट बन के आएंगे, iOS और एंड्रॉयड का फोल्डर इसमें भी बन करके आएगा, लेकिन मैनेज्ड ऐप्स में एंड्रॉयड और हाँ नहीं, एक्सपो बेयर ऐप्स में बन के आएगा एंड्रॉयड और iOS का फोल्डर, लेकिन मैनेज्ड ऐप्स में एंड्रॉयड और iOS का फोल्डर नहीं बन के आएगा, इसमें एक्सपो का ही फोल्डर बन के आएगा, ठीक है।
एक्सपोर बेयर ऐप में। जी। जी।
ये तीनों तरीके जो हैं, React Native CLI के थ्रू हम प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, एक्सपो बेयर ऐप्स के थ्रू कैसे करते हैं, एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स के थ्रू कैसे करते हैं, ये सारी चीजें मैं जब सॉफ्टवेयर का जो वो है पार्ट,
सॉल्यूशन।
मतलब इंस्टॉलेशन है जितनी भी सॉफ्टवेयर की, वो सबसे पहले इस वाले लेक्चर के साथ अटैच करके ये वीडियो अपलोड करूंगा। उसके बाद हम ये जो CLI सेटअप है और आपका ये जो है बेयर ऐप का सेटअप, मैनेज्ड ऐप का सेटअप, ये सब तभी देखेंगे, ठीक है ना।
आपने उस दिन CLI का सेटअप करके बताया था ना?
हाँ उस दिन मैंने नहीं, उस दिन मैंने बेयर ऐप्स का ही सेटअप करके दिखाया था, ठीक है ना।
अच्छा, बेयर ऐप्स का।
हाँ पर उसमें क्या है कि तुम्हारा कॉन्फ़िगरेशन जो था ना सॉफ्टवेयर का, वो ठीक से नहीं हुआ था,
जी।
जी सर।
तुम चले गए थे,
जी सर।
चले गए थे तो इस वजह से नहीं हो पाया। अगर तुम वहां पे रहते तो मैं कर देता।
ठीक।
अब मैं क्या करूंगा, मैं आज का लेक्चर मैं इधर ही खत्म करता हूँ। मैं आज ही आज मैं जितना भी सॉफ्टवेयर इसका जैसा भी है वो सब बना बनू करके इंस्टॉल करके तुम्हें दिखा दूंगा,
जी सर। ठीक है सर।
ठीक है।
ठीक है सर।
ये भी हम देख लेंगे कि हम देखो <coughs> जो तुम्हारा आ, मतलब मैनेज्ड ऐप्स के थ्रू और बेयर ऐप्स के थ्रू वर्क करेगी, और जितना भी CLI वगैरह में आ रहा है आपका, वो सारी चीज़ें मैं करके बताऊँ। हाँ तो मैं कहाँ था, मैं था कि एक्सपो CLI में क्या था, मतलब React Native CLI, Expo bare apps और एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स में क्या डिफरेंस होता है। React Native CLI का सॉफ्टवेयर कॉन्फ़िगरेशन टिपिकल है, ठीक है, पहली चीज़।
ठीक।
दूसरी चीज़, React Native CLI में आपके एरर्स ज़्यादा आते हैं, वहाँ पे डिपेंडेंसीज को हैंडल करना थोड़ा सा टिपिकल टास्क होता है।
ठीक।
जब आप एक्सपर्ट लेवल के React Native डेवलपर बन जाओ तब आप जब आ, तब आप इसे React Native CLI को यूज़ करो। इसके अलावा अगर आपको React Native CLI का ही फीचर लेना है, लेकिन आप चाहते हो कि आपको ज़्यादा कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं करना पड़े, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको टिपिकल तरीके, मतलब एक तरीके से आपकी React Native CLI की जो नेटिव डिवाइस फीचर है वो भी एक्सेप्ट कर ले, देन आप एक्सपो बेयर ऐप्स को यूज़ करो। और अगर आप चाहते हो कि बेयर ऐप्स नहीं, मैं एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स के साथ ही वर्क करना चाहता हूँ, जहाँ पर बनी बनाई डिपेंडेंसी मेरे पास रखी रहती है, तो आप मैं एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स का यूज़ कर सकते हो।
ठीक।
तीनों को हम इंस्टॉल करेंगे, ठीक है ना।
ठीक है।
एक्सपो बेयर ऐप्स में और React Native CLI में लगभग एक ही जैसा सेटअप होता है सॉफ्टवेयर का, लेकिन मैनेज्ड ऐप्स में अगर आप एंड्रॉयड एमुलेटर चलाना चाहते हो ना,
जी।
तो आपको एंड्रॉयड स्टूडियो या iOS को इंस्टॉल करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर आप अपने फिजिकल डिवाइस में, जैसे कि आपका मोबाइल जो है उसमें ही रन कराना चाहते हो आप अपनी React Native ऐप्स को, जो कि एक्सपो मैनेज्ड ऐप्स एनवायरनमेंट से बनी हुई हैं, तो आपको किसी भी एंड्रॉयड स्टूडियो और iOS नाम के सॉफ्टवेयर की, मतलब एक्सकोड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपली उसे रन करवा सकते हो। तो ये कैसे रन करवाएंगे ये मैं कल बताऊंगा।
ठीक।
आज सबसे पहले सॉफ्टवेयर का जितना भी इंस्टॉलेशन है एंड्रॉयड का, एक्सपो बेयर ऐप्स के लिए, मैनेज्ड ऐप्स के लिए, React Native CLI के लिए, वो कर लेंगे,
जी सर। ठीक है सर।
ठीक है।
ठीक है सर।
चलो ठीक है,
Thank you sir.
ओके। होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं www.learn2earnlabs.com/contactus.php। हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.